नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, जब कभी भी कहीं पर भी आप ऑनलाइन या ऑफलाइन Bluetooth kit को ख़रीदते हैं तो वहाँ पर देखिए कभी भी आपको अगर बढ़िया क्वालिटी साउंड में Bluetooth kit चाहिए तो आप किस तरीके से ले सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मार्केट में जो हमें किट मिलती है वो दो टाइप की मिलती है। देखिए, ये हमारे पास टी जी एक सौ तेरह है, इसके अंदर आपको डबल आई सी में भी मिलती है और सिंगल आई सी में भी मिलती है। और जबकि आगे से जो इसका फ्रंट होता है वो सब कुछ सेम होता है। तो ये मेरे पास अभी डबल आईसी में नहीं है, मैं आपको दिखाता हूँ वो किट किस तरीके से होती है। दिखने में दोनों सेम होगी, आपका जो Bluetooth जो बॉक्स वगैरह है वो उसमें सेम आ जाएगी। अब देखिए, जैसे कि मेरे पास ये दो किट है, ये देखिए ये सिंगल आईसी के अंदर किट है, ये डबल आईसी के अंदर किट है। देखिए अब यहाँ पर देखिए डबल आईसी है, ये डबल आईसी में है, ये सिंगल आईसी में है। देखिए अगर आप इसको कैबिनेट में लगाओगे तो दोनों सेम है। देखिए यूएसबी और जो चार्जिंग जैक है और जो वॉल्यूम वगैरह वो बिल्कुल सेम है, लेकिन यहाँ पर अब फ़र्क क्या हो गया कि इसके अंदर आप जो हैं दो speaker लगा सकते हैं, इसमें डबल आईसी है, इसमें आप एक speaker लगा सकते हैं, सिंगल आईसी के अंदर है। तो इस तरीके से हमें किट मिलती हैं, जबकि दोनों ही किट हमारा सेम मॉडल के अंदर है। ये डबल आईसी के अंदर हो गया, ये हमारा सिंगल आईसी के अंदर हो गया। और यहीं पर हमें जो है ये वाली किट भी देखने के लिए मिलती है मार्केट के अंदर। इसके अंदर हमें सब कुछ सेम मिलता है, लेकिन इसके अंदर यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आईआर मिल गया, यानी कि हम इसे रिमोट कंट्रोल से, रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं किट को। और इसके अंदर डबल speaker लगा सकते हैं, इसके अंदर हमें यहाँ दो आईसी मिलती है। और यहीं पर अगर हम इसकी अपडेट वर्जन की बात करें तो एक अपडेट वर्जन में इसके अंदर यहाँ डिस्प्ले आ गया है। ये देखिए, ये इसका अपडेट वर्जन है। अब इस इन दोनों किट के अंदर हमारे पास क्या यहाँ डिफरेंस देखने को मिला कि इसके अंदर हमें डिस्प्ले भी आ गया इसके अंदर, और यहाँ पर जो जैक है वो टाइप सी के अंदर आ गया। यहाँ पर माइक्रो था, यहाँ टाइप सी जैक आ गया और डिस्प्ले आ गया। बाकी सब कुछ किट के अंदर सेम है। तो यहाँ पर देखिए ये किट के अंदर यहाँ पर हमें क्या मिल गया, ये देखिए इसके अंदर हम यहाँ पर सिर्फ दो speaker लगा सकते थे, दो आईसी थी। और यहाँ पर हमें आईसी की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर जो आईसी है वो दस पिन की लगी हुई है देखिए, और यहाँ पर जो आईसी है वो आठ पिन की है। तो आप कभी भी अगर किट लेते हैं, अगर वहाँ पर दस पिन की आईसी लगी हुई है तो उसका जो साउंड है वो काफ़ी अच्छा होता है, और जो आठ पिन की आईसी है उसके अंदर साउंड जो है थोड़ा स्लो होता है। और यहीं पर देखिए यहाँ पर हमें वॉल्यूम कंट्रोल भी लगा सकते हैं, दो speaker भी और बैटरी भी, और इसके अंदर हम खाली यहाँ बैटरी और speaker लगा सकते हैं। अब यहीं पर हमारे पास ये एक किट और आ जाती है मार्केट के अंदर। देखिए ये वाली किट भी मिलती है, अब ये देखिए, इस किट को जब मैं इस तरीके से कर देता हूँ, ये दोनों किट सेम है, सेम मॉडल की किट है। देखिए माइक्रो स्विच देखिए बिल्कुल सेम वही उसी जगह है, ये देखिए। अब यहाँ पर डिफरेंस क्या है कि इस वाली किट के अंदर आप एक speaker लगा सकते हैं, एक ही आईसी लगा हुआ है, और जब मैं इस आईसी किट को ऐसे पलटता हूँ तो पीछे से बिल्कुल ब्लैंक है, कोई भी इसमें सर्किट नहीं है। लेकिन यहीं पर इस किट को मैं अगर इसको उल्टा करता हूँ तो यहाँ पर सर्किट में काफ़ी कुछ देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आप एलईडी भी लगा सकते हैं, दो speaker लगा सकते हैं, दो आईसी लगी हुई है और एक बैटरी भी लगा सकते हैं। और यहीं पर देखिए आईसी जो है वो 10 पिन का आईसी है, इसका जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छा मिलेगा। और यहीं पर इस वाली किट के अंदर देखूं तो 8 पिन का आईसी लगा हुआ है यहाँ पर, इसका साउंड क्वालिटी ज़्यादा अच्छा नहीं मिलेगा। तो आप कभी भी अगर मार्केट के अंदर किट लेने जाते हैं तो आप जो है सेम मॉडल के अंदर ही डबल आईसी के अंदर ले सकते हैं अगर आपको वहाँ पर मिल रही है। और अगर वहाँ पर आपको कोई Bluetooth speaker बनाना है और वहाँ पर आपको साउंड क्वालिटी अच्छा चाहिए तो आप हमेशा याद रखें कि जो आईसी है वो 10 पिन का लें, क्योंकि 10 पिन के आईसी के अंदर साउंड आपको अच्छा मिलेगा अगर आप वहाँ पर 3 इंची का बूफर या 4 इंची का बूफर को लगा रहे हैं। एक किट ये भी आ गई है मार्केट के अंदर, इसके अंदर भी डबल आईसी मिल रही है देखने के लिए, ये देखिए। लेकिन इसके अंदर जो आईसी है वो 8 पिन की है, तो साउंड जो है थोड़ा सा कम मिलेगा, लेकिन इतना भी कम नहीं मिलेगा इसके अंदर, ये देखिए। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।